गोबर की उत्तम खाद कैसे बनाएं? हमारा देश एक कृषि प्रधान देश है। यहाँ के किसान प्राचीन काल से ही अपनी खेती में पशुओं का गोबर एवं मलमूत्र का उपयोग करते हैं, लेकिन वास्तविकता में लोग इन्हें ना तो उचित रूप में जमा करते हैं और ना ही उचित रूप ढंग से इस्तेमाल। इससे हमारे देश में गोबर की खाद की गुणवत्ता इतनी अच्छी नहीं होती है जितनी होनी चाहिए। गोबर की खाद के मुख्य घटक गोबर, गौ मूत्र एवं बिछावन व बचे खुचे चारे आदि है, जो डीकंपोज होकर खाद का रूप लेते हैं। इसीलिए इस खाद में वह सभी पोषक तत्व न्यूनाधिक मात्रा में पाए जाते हैं, जिनकी पौधों को नितांत आवश्यकता होती है। बताई गई इन सभी सामग्रियों की मात्रा अगर सही अनुपात में होती है तो गोबर की खाद तैयार हो जाती है। इन पदार्थों से तैयार की गई खाद में नाइट्रोजन 0.5 परसेंट, फास्फोरस 0.25 परसेंट और पोटेशियम 0.5 परसेंट की मात्रा तक पाई जाती है। गोबर की खाद की संरचना। गोबर की खाद की संरचना में तीन प्रकार की सामग्रियों की आवश्यकता पड़ती है जो निम्नवत है। ठोस पदार्थ या जानवरों का गोबर, द्रव पदार्थ या जानवरों का मूत्र, बिछावन के रूप में प्रयोग किया गया घास फूस, पुआल एवं अन्य वनस्पति कूड़ा कचरा।